Hello students, I am Hemlata Mishra from Navjyoti Global School Pahadpani. और आज जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वो है CLASS 7TH GEOGRAPHY का चैप्टर नंबर टेंथ, जो कि है LIFE IN DESERT। ठीक है, इसमें हम डेजर्ट के बारे में पढ़ेंगे कि जो डेजर्ट है वहाँ का क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा होता है। ठीक है, वहाँ पे क्योंकि रेनफॉल बहुत ही ज़्यादा कम होती है तो वेजिटेशन वहाँ पे देखने को हमें मिलती नहीं है। ठीक है, टाइप्स ऑफ डेजर्ट पढ़ेंगे हम इसमें। ठीक है, कोल्ड डेजर्ट और हॉट डेजर्ट यानी कि सहारा डेजर्ट के बारे में, वहाँ पे लोग कैसे रहते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको दे रखा है कि डेजर्ट है क्या। तो देखिए, it is an arid region characterized by extremely high और low temperature and has a scarce vegetation. तो डेजर्ट बेसिकली एरिड रीजन है। एरिड रीजन जहाँ पे क्या होता है, हवा में भी कोई नमी नहीं होती, बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होता है। ठीक है, ड्राई रीजन है बेसिकली, डेजर्ट एक ड्राई रीजन है जहाँ पे क्या होता है, या तो टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली हाई होता है या तो फिर टेम्परेचर क्या होता है, एक्सट्रीमली लो होता है। और रेनफॉल वहाँ पे होती नहीं है, ड्राई है तो वेजिटेशन भी वहाँ पे होती ही नहीं है, बहुत कम वेजिटेशन होती है, क्योंकि वेजिटेशन ग्रासलैंड हो गया या फॉरेस्ट हो गया, हमें उसी एरिया पे मिलते हैं जहाँ पे क्या होता है, रेनफॉल होती है। या तो ज़्यादा रेनफॉल होती है तो फॉरेस्ट होते हैं, और मॉडरेट रेनफॉल होती है, ठीक ठाक रेनफॉल होती है तो वहाँ पे ग्रासलैंड देखने को मिलते हैं। और डेजर्ट में क्या बहुत ही कम, ना के बराबर लिटिल अमाउंट ऑफ रेनफॉल होती है, तो यहाँ पे वेजिटेशन बहुत कम होती है। तो देखिए, in chapter five you have seen that water means life to plant, animal and people. आपने चैप्टर फाइव में भी देखा था वाटर का मतलब क्या है। वाटर जो है हमें प्लांट्स, एनिमल्स और पीपल सबके लिए लाइफ है। ठीक है, वाटर के ही वजह से सब लोग रह रहे हैं। So it is difficult for anyone to live in places where there is no water to drink. तो लोगों के लिए ऐसी जगह पे रहना बहुत ही मुश्किल है जहाँ पे क्या है, पानी के पीने के लिए भी कोई पानी नहीं है, जहाँ पे कोई ग्रासेस ही नहीं है जिससे कि लोग क्या अपने कैटल को फीड कर सके, और जहाँ पे क्या है कोई भी पानी नहीं है जिससे कि क्या है जो लोग अपनी, अ, क्रॉप्स हैं उनको ग्रो, ग्रो कर सके। तो आप खुद सोच सकते हैं कि पानी के बिना लाइफ जो है वो कितनी डिफ़िकल्ट होती है। तो ऐसे एरिया में रहते कैसे हैं लोग, तो यही इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। We will now learn about the places in the world where people have learn to cope with extreme harsh temperature. तो हम इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे कि ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे पानी की कमी है, टेम्परेचर इतना ज़्यादा एक्सट्रीम है, यहाँ पे लोगों ने इतना एक्सट्रीम, इतना हार्श टेम्परेचर होने के बाद भी लोगों ने यहाँ पे जो है, अ, नेचर के अकॉर्डिंग, वहाँ के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग रहना सीख लिया है। ठीक है, हम उन्हीं लोगों के बारे में पढ़ेंगे। तो in some places as hot as fire and some as cold as ice. तो कुछ ऐसी प्लेसेस हैं जो तो क्या है बहुत एज हॉट एज फायर, मतलब जितनी गर्म आग है ना उतनी गर्म कुछ प्लेसेस हैं, और कुछ इतनी ठंडी प्लेसेस हैं, आइस के जितनी ठंडी प्लेसेस हैं। इन्हीं एरियाज़ को हम क्या बोलते हैं, डेजर्ट बोलते हैं वर्ल्ड के, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है या फिर बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है।
These areas characterized characterized by low rainfall, यहाँ पे बहुत ही कम रेनफॉल होती है, वेजिटेशन बहुत कम होती है और टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम होता है। तो टेम्परेचर पे ही डिपेंडेंट, ठीक है, depending on temperature there can be hot desert और कोल्ड डेजर्ट। अब देखिए टेम्परेचर पे डिपेंड करते हुए डेजर्ट दो तरीके से बनाए गए हैं, एक हॉट डेजर्ट है, एक कोल्ड डेजर्ट है। हॉट डेजर्ट क्या है, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्मी है, एक्सट्रीम टेम्परेचर जहाँ पे है वो हॉट डेजर्ट हो गया, और कोल्ड डेजर्ट वो हो गया जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, क्योंकि डेजर्ट बोला ना एक्सट्रीम टेम्परेचर रहता है, या तो बहुत ज़्यादा गर्म होगा या बहुत ज़्यादा ठंडा होगा। तो जहाँ पे बहुत गर्मी हो रही है वो हॉट डेजर्ट है, जहाँ पे बहुत ही ठंडा है एक्सट्रीम ठंड वो कोल्ड डेजर्ट है। और the people inhabit this land where little water is available to practice. और डेजर्ट में भी कहीं कहीं पे जो है बहुत कम एरिया पे जहाँ पे थोड़ा पानी मिल जाता है वहाँ पे लोग रहते हैं, जिससे कि वो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस कर सके। अब पहले हम हॉट डेजर्ट के बारे में पढ़ेंगे, जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, वहाँ पे वेजिटेशन कैसी है, वहाँ पे लोग कैसे रहते हैं, ठीक है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हॉट डेजर्ट जो कि सहारा डेजर्ट है उसके बारे में बताया है, लार्जेस्ट डेजर्ट है, ठीक है। ये देखिए सहारा डेजर्ट की इमेज दिखाई है आपको, ठीक है। जो, अ, मतलब, अ, सहारा डेजर्ट है वो कॉन्टिनेंट अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। लोकेट द सहारा डेजर्ट, ठीक है, covering the large part of North Africa. जो सहारा डेजर्ट है ना, जो नॉर्थ अफ्रीका कॉन्टिनेंट है उसका बहुत ही लार्ज पार्ट उसने कवर करा है। मतलब कॉन्टिनेंट में अब नॉर्थ अफ्रीका में भी बहुत सारा कंट्रीज़ जो है वो आती है ना, तो सहारा डेजर्ट ने बहुत सारी कंट्रीज़ को कवर कर रखा है नॉर्थ अफ्रीका के पार्ट की। ये लार्जेस्ट डेजर्ट है वर्ल्ड का, जिसकी की एरिया लगभग 8.5 मिलियन स्क्वायर, स्क्वायर किलोमीटर जो है इस सहारा डेजर्ट की क्या है एरिया है। इसने अलग-अलग कंट्रीज़ को कवर कर रखा है नॉर्थ अफ्रीका की, ठीक है। आप देखिए जो इंडिया की भी एरिया है वो 3.2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है, और देखिए ये सहारा डेजर्ट क्या है 8.5 मोर मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। तो सोच सकते हैं आप कितना बड़ा होगा ये सहारा डेजर्ट। जो सहारा डेजर्ट है उसमें 11 कंट्रीज़ को टच करता है, ठीक है, जो कि अल्जीरिया, चाड, इजिप्ट, लीबिया, माली, ठीक है, मरुतनिया, मोरक्को, निजेर, सूडान, तुनिसिया और वेस्टर्न सहारा, ये सारी कंट्रीज़ जो कि नॉर्थ अफ्रीका में है, ठीक है, इन सारी कंट्रीज़ को सहारा डेजर्ट टच करता है। So when you think of desert the picture that immediately comes to your mind is that of sand. अब देखिए जब भी आपसे कोई आपके सामने डेजर्ट बोलेगा तो मोस्टली जो लोगों के माइंड में पिक्चर आती है ना वो ये आती है कि डेजर्ट है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेत होगी या फिर क्या होगा सैंड होगी बहुत ज़्यादा। लेकिन इसके अलावा भी डेजर्ट में और सैंड के अलावा भी और चीज़ें प्रेजेंट है, जैसे कि जो सहारा डेजर्ट है, ठीक है, यहाँ पे प्लेन्स भी है और एलिवेटेड प्लेट्यूज भी है यहाँ पे और रॉकी सरफेस भी है, थोड़ा जो है यहाँ पे पत्थर भी बहुत बड़े बड़े मिले गए हैं। ऐसा नहीं है कि डेजर्ट में सिर्फ सैंड ही सैंड है, सैंड तो वहाँ पे है, लेकिन वहाँ पे क्या है प्लेट्यूज भी है, मतलब थोड़ा हाइट है लैंड की, थोड़ा ऊपर को उठे हुए हैं और बड़े बड़े रॉक्स भी जो है यहाँ पे हमको मिले हैं। लाइक जो रॉकी सरफेस है ना वो दो two hundred two twenty five hundred metre high भी है कुछ कुछ प्लेसेस में, मतलब बहुत बड़े बड़े रॉक्स भी जो है होते हैं डेजर्ट में। अब देखिए यहाँ पे do you know मैं आपको दी है कि आप ये सुन के सरप्राइज हो जाओगे, जो सहारा डेजर्ट था एक पहले उसमें क्या था, बहुत ही वो ग्रीन प्लेन था, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी थी, क्योंकि जो केव पेंटिंग है ना सहारा डेजर्ट में, आ, वहाँ पे ये दिखाती है कि वहाँ पे rivers, crocodile, elephant, lion sheep, lion sheep, goats, ये सारी चीज़ें पाई जाती थी। लेकिन क्या हुआ, जो क्लाइमेट है यहाँ का चेंज हुआ है, बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है क्लाइमेट, बहुत ही ज़्यादा हॉट और ड्राई हो गया, इसीलिए ये रीज़न अब पूरा एकदम ग्रीनरी यहाँ पे हट गई है, सिर्फ सैंड और रॉक्स और ठीक है प्लेट्यूज यहाँ पे यही प्रेजेंट है। मतलब पहले जो सहारा सहारा था ना वहाँ पे वंस लाइक बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी थी, लेकिन क्लाइमेट चेंज होने की वजह से सारी चीज़ें चेंज हो गई है यहाँ की। अब देखिए यहाँ पे दिखाया है सहारा डेजर्ट इतने पूरे एरिया में कौन कौन सी कंट्री से टच हो रहा है। देखिए इजिप्ट, सूडन, चाड, नाइजीरिया, ये सारा क्या है नॉर्थ अफ्रीका कॉन्टिनेंट है ये पूरा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सहारा डेजर्ट इतने कंट्रीज से टच है। अब देखिए यहाँ के क्लाइमेट बताया है, सहारा डेजर्ट की क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है। The climate of the Sahara desert is scorching, hot and patch dry. जो सहारा डेजर्ट का क्लाइमेटिक कंडीशन है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्मी है और बहुत ही ज़्यादा सूखा पड़ा हुआ है यहाँ पे, और मतलब शॉर्ट रेनी सीजन, बहुत ही कम जो यहाँ पे रेन होती है। जो स्काई होता है वो ऑलमोस्ट क्लाउडलेस, बिल्कुल बादल नहीं होता है यहाँ पे और स्काई एकदम क्लियर होता है। The moisture evaporates faster than it's accumulate. अब जो मॉइस्चर अगर होगा भी ना, थोड़ी सी नमी नमी अगर कहीं पे थोड़ा पानी आ भी गया ना, इकट्ठा भी हो गया ना, गर्मी इतनी ज़्यादा होती, अगर बरसात आई, बरसात हुई, ठीक है, छोटी अगर कभी थोड़ी सी बरसात हो गई तो अगर कहीं पे थोड़ा बहुत पानी इकट्ठा भी हो गया तो गर्मी इतनी ज़्यादा होती है तो कि वो पानी उसी टाइम इवापोरेट होता है ऊपर को, ठीक है, इवापोरेट हो जाता है, मतलब इकट्ठा होने से जल्दी जो है पानी इवेपोरेट हो जाता है, इकट्ठा होते हुए बिल्कुल टाइम हुआ नहीं होगा कि इवापोरेट हो जाएगा बहुत ही जल्दी। तो पानी यहाँ पे कहीं पे इकट्ठा हो ही नहीं पाता है सहारा डेजर्ट में, गर्मी इतनी ज़्यादा है, जो दिन है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्म होते हैं, लाइक जो टेम्परेचर है वो पचास डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है यहाँ पे टेम्परेचर चले जाता है, जो डेजर्ट है वहाँ पे, ठीक है। और जिससे सैंड और जो रॉक्स है वो बहुत ही ज़्यादा जो है गर्म हो जाती हैं, ठीक है, जो कि मतलब हीट को रेडिएट करती हैं और टेम्परेचर जो है चारों ओर बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाता है। और जो नाइट्स होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा ठंडी होती है, नियरिंग ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर जो है यहाँ पे हो जाता है। अब देखिए फ्लोरा एंड फौना की बात की गई है यहाँ पे। Vegetation in the Sahara desert includes cactus, date palm and acacia. जो यहाँ पे वेजिटेशन होती है कैक्टस, डेट पाम, यही सारी चीज़ें होती है। और some places there are oasis होते हैं, ठीक है। Green island with date palm surrounding them, एक ग्रीन आइलैंड होगा, ठीक है। आइलैंड क्या होता है, जो एक बीच में लैंड का पोर्शन है, चारों ओर उसकी क्या होगी, लेक होगी। तो यहाँ पे एक ग्रीन आइलैंड है जिसके मतलब डेट पाम जो है उसके चारों ओर सराउंडेड है, ठीक है। कैमल्स हो गए, जैकल, फोक्सेस जो है यहाँ पे सारे वैरायटी ऑफ एनिमल्स है जो पाए जाते हैं, स्नेक, लिजर्ड, ठीक है, यहाँ की प्रोमिनेंट एनिमल स्पीसीज है। अब देखिए यहाँ पे साइंटिस्ट जो है ना, पहले सहारा डेजर्ट में यहाँ पे फिशेस के स्केलेटन मिले थे इस डेजर्ट में। अब देखिए मछलियों के स्केलेटन मिले हैं, इसका मतलब यहाँ पे पहले क्या होता होगा, पानी होता होगा, फिर क्लाइमेटिक कंडीशन के वजह से पानी सारा यहाँ पे जो है उड़ गया होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा चेंज हुआ तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हॉट है ना यहाँ का, तो इवेपोरेट हो गया होगा। अब देखिए यहाँ पे जो लोग रहते हैं पीपल, उनके बारे में बताया है। The Sahara desert despite its harsh climate have been inhabited by various group of people. अब देखिए सहारा डेजर्ट में इतना हार्श क्लाइमेट है, इतना बेकार क्लाइमेट है, इतनी ज़्यादा गर्मी रहती है, फिर भी बहुत सारे लोग जो है वो यहाँ पे रहते हैं, ठीक है, जो कि डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ यहाँ पे करते हैं। जो लोग रहते हैं वो बेड्यून बोडियंस यहाँ पे रहते हैं और तुरेक्स यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। ये मोस्टली कौन लोग हैं, नोमेडिक ट्राइब्स हैं। नोमेडिक ट्राइब्स मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, ठीक है, हंटिंग ये सब चीज़ और मतलब रियरिंग ये सारी चीज़ें करके वो अपनी उनकी ज़िंदगी चलती है। तो नोमेडिक ट्राइब्स जो है यहाँ पे ज़्यादातर रहते हैं सहारा डेजर्ट में, जो कि मतलब शीप्स को पालते हैं, गोट को पालते हैं, कैमल्स को पालते हैं, हॉर्सेस को पालते हैं, ठीक है। और जो ये एनिमल्स होते हैं वो क्या देते हैं, इनको मिल्क देते हैं, उनकी स्किन होती है जो उससे वो लेदर फॉर बेल्ट, मतलब बेल्ट के लिए लेदर बनाते हैं एनिमल्स की स्किन से, स्लीपर्स बनाते हैं, वाटर बॉटल बनाते हैं। और जो इनके बाल होते हैं एनिमल के लिए वो मैट बनाने के लिए, कारपेट्स या फिर क्लोथ बनाने के लिए यूज़ होते हैं। और देखिए जो ये सहारा डेजर्ट के लोग होते हैं ना, ये हैवी रोप्स जैसे कपड़े, बहुत ही हैवी रोप्स के कपड़े पहने रहते हैं, बांधने वाले कपड़े होते हैं जो उसमें कुछ लंबा सा होगा जैसे वो बाँध के रखेंगे, क्योंकि इतने खतरनाक कपड़े इसीलिए पहनते हैं क्योंकि जो यहाँ पे विंड होती है ना, बहुत ही ज़्यादा तेज़ विंड आती है और इतनी सैंड यहाँ पे, डस्ट बहुत ज़्यादा होता है, तो धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा उड़ के आती है, तो अपने आप को बचाने के लिए इन गर्म हवाओं हवाओं से ये ऐसे कपड़े पहनते हैं। अब देखिए तो ओएसिस जो है Sahara and the Nile valley in Egypt, ठीक है, सपोर्ट यहाँ पे क्या है, सेटल पॉपुलेशन है ओएसिस में। सिंस क्योंकि यहाँ पे जो वाटर अवेलेबल है थोड़ा बहुत, तो पीपल यहाँ पे जो है पाम ग्रो करते हैं और क्रॉप्स जैसे कि राइस, वीट, बेली, बीन्स यहाँ पे ग्रो होती हैं, ठीक है। इजिप्टियन कॉटन, ठीक है, famous world wide is grown in Egypt.
जो इजिप्टियन कॉटन जो कि बहुत वर्ल्ड में बहुत ही फ़ेमस है, वो इजिप्ट में ग्रो किया जाता है। अब देखिए the discovery of oil, a product in great demand throughout the world in Algeria, Libya and Egypt constantly transforming the Sahara desert. अब देखिए जो सहारा डेजर्ट है ना, वो अल्जीरिया, लिबिया, इजिप्ट इन तीनों जगह को भी टच करता है और यहाँ पे क्या है, ऑयल बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है अल्जीरिया, लिबिया और इजिप्ट में, और इन ऑयल की डिमांड बहुत ही ज़्यादा है वर्ल्ड के थ्रू आउट। तो ये क्या है, धीरे धीरे सहारा डेजर्ट को ट्रांसफॉर्म कर रहा है, उसको बदल रहा है। और भी मिनरल्स हैं, ठीक है, जो कि इस एरिया में पाए जाते हैं, जैसे आयरन, फास्फोरस, मैग्नीज, यूरेनियम, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। अब देखिए जो कल्चरल लैंडस्केप, जो लैंड का पैटर्न है सहारा डेजर्ट का, वो भी धीरे धीरे चेंज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, लोग ग्लासेस की बड़ी बिल्डिंग्स बना रहे हैं, ठीक है, मॉस्क बना रहे हैं और सुपर हाईवेज जो है यहाँ पे बनाए जा रहे हैं, ठीक है। और जो मतलब ट्रक्स है उनको पहले क्या है, लोग यहाँ पे कैमल में जो है गुड्स को सारा करते थे, जो सॉल्ट का ट्रेड था वो कैमल में ले जाके करते रहते थे, करते थे, लेकिन अब उनकी जगह क्या है, ट्रक्स यहाँ पे आ रही हैं। ट्रक्स क्यों आ रही, कैसे आ रही है, क्योंकि हाईवे यहाँ पे डेजर्ट में बन रहा है। और जो टूरिस्ट हैं, जो कि एक ट्राइबल कम्युनिटी है, वो क्या है यहाँ पे, क्योंकि फॉरेन टूरिस्ट भी बहुत आते हैं सहारा डेजर्ट में, क्योंकि यहाँ पे आ, मतलब इतनी अच्छी अच्छी बिल्डिंग्स है, मॉस्क है यहाँ पे, ठीक है, इन सब चीज़ों को देखने के लिए आते हैं। तो जो ये टूरिस्ट है वो इनको क्या as a guide, foreign tourist को एज अ गाइड भी जो है यहाँ पे उनको हेल्प करते हैं। अब देखिए हमने हॉट डेजर्ट के बारे में पढ़ लिया, सहारा डेजर्ट के बारे में कि क्लाइमेटिक कंडीशन यहाँ पे, वेजिटेशन कैसी है, यहाँ पे लोग कैसे रहते हैं, क्या क्रॉप उगाते हैं। अब जो दूसरा डेजर्ट है ना, कोल्ड डेजर्ट, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, जो कि कहाँ पे है, लद्दाख में है, द कोल्ड डेजर्ट लद्दाख, ठीक है, इंडिया में, ठीक है। Ladakh is a cold desert lying in great Himalayas, Himalayas में जो है ये लद्दाख है, ठीक है, मतलब जम्मू कश्मीर के ईस्टर्न साइड में है। And the Karakoram range in the north and the Zanskar mountain in the south enclose it, ठीक है। मतलब जो ये लद्दाख डेजर्ट है ये ग्रेट हिमालयाज़ में पड़ता है। ईस्टर्न साइड में इसके जम्मू कश्मीर है, नॉर्थ में इसके क्या है काराकोरम रेंज है, माउंटेन की एक रेंज है, ठीक है, और जंस्कार माउंटेन इसके साउथ में प्रेजेंट है। और सेवरल रिलोज भी लद्-, सेवरल रिवर्स भी जो हैं लद्दाख से फ्लो करती हैं। जो इंडस है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर है, ये भी लद्दाख से फ्लो करती हैं। और जो rivers form deep valley and gorges, मतलब जैसे ये लद्दाख डेजर्ट है तो यहाँ पे क्या जो रिवर्स है, डेजर्ट है, लैंडस्केप है, वहाँ पे एक पतली पतली ऐसी क्या गलियाँ जैसी बना लेती है और वहाँ से जो है फ्लो करती हैं, वैलीज हो गया, रिवर हो गया। और सेवरल ग्लेशियर भी जो है लद्दाख में पाए जाते हैं। ग्लेशियर मतलब माउंटेन्स होते हैं जो पूरे बर्फ़ से ढके हुए होते हैं, और जैसे कि गंग गांगरी ग्लेशियर जो है यहाँ पे पाई जाती है।
अब देखिए तो ऑल्टीट्यूड इन लद्दाख, जो हाइट होती है ना लद्दाख में, लाइक वो थ्री थाउजेंड मीटर कारगिल से लेके आठ हज़ार मीटर काराकोरम तक इतनी ज़्यादा इसकी हाइट है। तो इतने हाई ऑल्टीट्यूड में ना हाइट, क्योंकि जितने जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं हाइट में जाते हैं, आपको पढ़ाया था मैंने टेम्परेचर क्या है वैसे वैसे क्या है वहाँ का टेम्परेचर गिरता जाता है और ठंड जो है वहाँ बढ़ते जाती है। तो इतनी ज़्यादा हाई ऑल्टीट्यूड में लद्दाख है तो वहाँ पे क्या होता है बहुत ही ज़्यादा कोल्ड होता है और ड्राई सूखा रहता है, और कोल्ड ठंडा होता है और सूखा बड़े रहता है। अब देखिए the air at this altitude, जो एयर होती है, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा है कि हम जब नीचे जो नीचे वाला पार्ट है, ठीक है, वहाँ पे एयर हैवी होती है। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं एयर क्या होती है ऊपर ऊपर लाइट एयर प्रेजेंट रहती है, नीचे हमारी हैवी एयर प्रेजेंट रहती है। तो जैसे जैसे हम एयर में ऊपर ऑल्टीट्यूड में जा रहे हैं तो एयर भी क्या होती है वहाँ की बहुत ही पतली होती है, इतनी पतली होती है कि सन की जो हीट है वो हमें एकदम से फील हो जाती है। देखिए कोल्ड टेम्परेचर में, मतलब कोल्ड डेजर्ट में ना जो समर होते हैं ना उसमें भी जो टेम्परेचर होता है दिन में ज़ीरो डिग्री होता है, और रात को समर में भी टेम्परेचर रात को क्या है माइनस थर्टी डिग्री जो है चले जाता है। मतलब समर में भी वहाँ पे क्या होता है ठंडा ही रहता है। तो अगर गर्मियों में भी वहाँ पे ठंडा हो रहा है तो फिर सर्दियों में तो वहाँ पे कितना ही ठंडा होता होगा। सर्दियों में लाइक जो टेम्परेचर होता है माइनस फोर्टी डिग्री तक भी चले जाता है, ठीक है। और जैसे कि ये लाई कहाँ पे कर, as it lies in the rain shade of the Himalaya से हिमालयाज के रेन शेड। अब जैसे ये कहाँ पे आपको पढ़ा बताया ना ग्रेटर हिमालयाज के बगल में ये जो है लद्दाख डेजर्ट लाई करता है। तो जो ये ग्रेटर हिमालयाज है, हिमालयाज में तो बहुत ज़्यादा जो यहाँ पे बारिश होती है, तो बारिश हो रही है वहाँ पे जस्ट उसके बगल में ये डेजर्ट है, इसलिए हम इसे रेन शेडो बोलते हैं। तो अगर हिमालयाज में बारिश हो रही है तो उसकी वजह से लाइक यहाँ पे थोड़ी रेनफॉल यहाँ पे भी हो जाती है, दस सेंटीमीटर से भी कम जो लो होती है रेनफॉल यहाँ पे होती है। और इस एरिया में क्या होता है, एक्स दिस एरिया फ्री एक्सपीरियंसेस यहाँ पे बहुत ही ठंडी ठंडी हवाएँ भी चलती हैं और लाइक एयर यहाँ की इतनी ज़्यादा थिन है, इतनी पतली एयर है, तो सनलाइट भी बहुत ही ज़्यादा फील होती है। अगर देखिए यहाँ पे अगर आप कोई इंसान ना यहाँ पे बैठ गया, अपना पूरा शरीर ऊपर का शरीर सूरज की तरफ करके बैठ गया और पैर क्या है वहाँ पे एक ठंडी जगह पे रख, मतलब ऐसी जगह पे रख दी जहाँ पे थोड़ी छाया है या शेड है, तो देखिए वहाँ पे क्या हो जाएगा, उस वो पर्सन को ना सन स्ट्रोक भी हो सकता है और फ्रॉस्ट बाइट भी हो सकती है सेम टाइम में। इसका मतलब ये है, अब देखिए जैसे अब बहुत हाई ऑल्टीट्यूड में एयर बहुत ज़्यादा पतली है तो क्या है वहाँ पे गर्मी, अगर सन के एकदम तुम सन के पास जाओगे तो, तो गर्मी भी बहुत ज़्यादा महसूस हो जाएगी हीट में, और ठंड भी वहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है। अगर कहीं पे छाया में तुम चले जाओ तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड है। तो अगर कोई पर्सन वहाँ पे बैठ रहा है, अपना मुँह उसने पूरी बॉडी सन की तरफ है लेकिन पैर उसने कहीं पे छाया में रख दिए, तो सन से हिलाने वाली हीट जो है उसको इतनी ज़्यादा फील होगी, और पैर ठंडी जगह पे रखा है तो पैर में जो है उसको बहुत ज़्यादा ठंड लगेगा। तो उसको दोनों मतलब सन से आने वाला सन स्ट्रोक और फ्रॉस्ट बाइट दोनों सेम टाइम में फील होती है।
अब देखिए फ्लोरा और फौना यहाँ के कैसा है, वेजिटेशन, एनिमल्स। देखिए due to high aridity, aridity मतलब जो है बहुत ही सूखा पड़ जाना, मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है। जो वेजिटेशन है वो बहुत कम है, क्योंकि वेजिटेशन ऐसे एरिया में होती है जहाँ पे मॉइस्चर हो, जहाँ पे बरसात, मॉइस्चर हो या बरसात हो। तो यहाँ पे क्या है, बहुत ही कम ग्रासेस और श्रब्स जो हैं होती हैं जिसमें एनिमल ग्रेज करते हैं, चढ़ते चरते हैं, बहुत ही कम होती है। और यहाँ पे जो है विलो पॉपुलर ऐसे ट्रीज जो है यहाँ पे जो वैलीज होती है उसमें दिखते हैं। समर सीजन में यहाँ पे fruits such as apple, apricots और वॉलनट्स यहाँ पे होते हैं। और सेवरल स्पीसीज ऑफ बर्ड्स जैसे कि साइटेड जो लद्दाख में मिलती है वो रॉबिन हो गया, रेड स्टार्ट्स हो गया, टिबेटन स्नो कॉक हो गया, रेवन एंड होप आर यहाँ पे कॉमन है। ठीक है, कुछ बर्ड्स इनमें क्या होती है, माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं, एक ही जगह पे नहीं रहती हैं। और जो एनिमल्स होते हैं ना लद्दाख के, वो होते हैं wild goat, wild sheep, yak और स्पेशल काइंड ऑफ डॉग्स जो है यहाँ पे एनिमल रहते हैं। The animal are rare to provide for, जो एनिमल यहाँ पे चराए जाते हैं इसलिए क्योंकि पाले जाते हैं, क्योंकि एनिमल्स इनको मिल्क देते हैं, मीट, मीट देते हैं, उनकी स्किन इनके काम आती है। ठीक है, जो मिल्क होता है उससे ये चीज़ और बटर बनाते हैं, और जो शीप और गोल्ड गोट के बाल होते हैं उससे क्या है वुलन बनाते हैं। ठंडा क्योंकि बहुत है ना यहाँ पे। अब देखिए पीपल, यहाँ के लोग कैसे रहते हैं। Do you find any resemblance between the people of Ladakh and the inhabitants of Tibet of. अब देखिए जो लद्दाख में लोग रहते हैं और जो तिब्बत और सेंट्रल एशिया में लोग रहते हैं ना, इन दोनों के बीच में कुछ सिमिलैरिटी है, क्योंकि जो पीपल लद्दाख में रहते हैं वो या तो मुस्लिम होते हैं या तो बुद्धिस्ट होते हैं। ठीक है, जो बुद्धिस्ट, तो in fact several Buddhist monasteries dot the Ladakhi landscape with their traditional gompas. जो बुद्धिस्ट होते हैं ना उनके ट्रेडिशनल गोम्स, उन्होंने क्या लद्दाख में बहुत सारे लैंड में जो है अपने ट्रेडिशनल गोम्स जो है बना लिए हैं। और कुछ फेमस मोनेस्ट्री जैसे हेमिस रोगी, थिकसे, शे जो है वहाँ पे इन्होंने बना लिए हैं। और समर सीजन में जो लोग यहाँ पे like potato, peas, beans, turnip जो है यहाँ पे कल्टीवेट करते हैं। The climate in winter, winter month में जो क्लाइमेट इतना ज़्यादा हार्श होता है कि लोग जो है खुद को फेस्टिविटीज़ या फिर सेरेमनीज़ में इंगेज कर लेते हैं। द वुमेन जो है इस एरिया के बहुत ही हार्ड वर्किंग होती है। They work not only in the, मतलब वो घर पे ही काम नहीं करते हैं, वो घर में काम करने के अलावा जो है बिजनेस या फिर छोटी-छोटी दुकानें भी खोल के रखते हैं। Leh the capital of Ladakh, जो लेह है वो क्या है लद्दाख की कैपिटल है। ठीक है, उसमें क्या है जो लेह है उसमें अच्छे अच्छे रोडवेज़ और एयरवेज़ दोनों की फैसिलिटी अच्छे से अवेलेबल है। जो नेशनल हाईवे, हाईवे है ना आई ए, वो कनेक्ट करता है लेह को किससे, कश्मीर से एक वैली के थ्रू, जोजिला पास जिसका है नाम है।
अब देखिए tourism is a major activities, ठीक है, यहाँ पे टूरिज्म भी बहुत ज़्यादा आते हैं इस लद्दाख वाले एरिया में, क्योंकि यहाँ पे क्या है, जो बुद्धिस्ट लोग हैं उन्होंने अपने इतने अच्छे अच्छे गोम्पास बना रखे हैं और ग्लेशियर्स हैं यहाँ पे इतने अच्छे बर्फ़ से ढके हुए हैं और लोग यहाँ पे सेरेमनी होती है अच्छी अच्छी फेस्टिव्स यहाँ पे अच्छे से फेस्टिवल्स बनाते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे वुमेन, लद्दाख की वुमेन जब फेस्टिव्स में अपने ट्रेडिशनल में ड्रेस हुई है, तो इन सारी वजह से क्या टूरिस्ट भी अट्रैक्ट होते हैं यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं यहाँ पे। और जो लाइफ है यहाँ पे लोगों की वो चेंज हो रही है मॉडर्नाइजेशन के वजह से, ठीक है। लेकिन जो पीपल ऑफ लद्दाख है ना, उन्होंने ऐसे ही क्लाइमेट के साथ उन्होंने रहना सीख लिया है, ऐसे ही क्लाइमेटिक कंडीशन और ऐसे ही नेचर के साथ उन्होंने रहना सीख लिया है। अब जैसे उन्हें पता है कि यहाँ पे रिसोर्सेज की कमी है, वाटर फ्यूल की यहाँ पे कमी है, तो वो रिसोर्सेज ऐसे यूज़ करते हैं ना, उनको बहुत ही केयर से वो रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं, वो कोई भी रिसोर्स डिसकार्ड या फिर वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो एक्सरसाइज देखते हैं चलिए इसकी। देखिए two type of desert, what are the two type of desert found in the world. यहाँ पे बोल रहा है आपसे पूछा है कि दो तरीके के कौन से डेजर्ट हैं जो यहाँ पे वर्ल्ड में फाउंड होते हैं। तो जो दो तरह के डेजर्ट जो वर्ल्ड में मिलते हैं वो एक हॉट डेजर्ट है यानी कि सहारा डेजर्ट, और कोल्ड डेजर्ट जो लद्दाख डेजर्ट है वो है। तो in which continent Sahara desert कौन से कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है? अफ्रीका में सहारा डेजर्ट लोकेटेड है। What are the climatic condition of the Ladakh desert? देखिए लद्दाख डेजर्ट की क्लाइमेटिक कंडीशन क्या है, यहाँ पे लद्दाख डेजर्ट में क्या होता है, एक्सट्रीमली कोल्ड और ड्राई यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन है, और ये एक्सट्रीमली कोल्ड इसीलिए है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा क्या है, हाई ऑल्टीट्यूड में प्रेजेंट है। व्हाट मेनली अट्रैक्ट टूरिस्ट, अब देखिए यहाँ पे बोले टूरिस्ट ज़्यादातर लद्दाख में क्यों आते हैं? टूरिस्ट ज़्यादातर लद्दाख में इसीलिए आते हैं क्योंकि यहाँ पे इतने अच्छे जो बुद्धिस्ट लोग हैं गोम्पाज उन्होंने बनाए हैं, और यहाँ पे बहुत ही अच्छे फेस्टिवल्स सेरेमनीज़ होती हैं, ग्लेशियर्स यहाँ पे अच्छे सुंदर बर्फ़ से ढके हुए हैं, तो ये सारी चीज़ें देखने को लोग यहाँ पे अट्रैक्ट होते हैं इसकी तरफ और यहाँ आते हैं टूरिज्म के लिए। What type of clothes the people of Sahara desert wear, Sahara desert के लोग कैसे क्लोथ्स जो है पहनते हैं? तो देखिए जो सहारा डेजर्ट के लोग जो क्लोथ्स पहनते हैं ना, वो पहनते हैं मतलब वो बहुत ही मोट लूज़, बहुत ही ढीले कपड़े जो है पहनते हैं और बांधने वाले कपड़े पहनते हैं, क्योंकि जो सहारा डेजर्ट है यहाँ पे हवाएँ बहुत तेज़ जलती है चलती है और हवाओं में डस्ट बहुत ज़्यादा होती है, तो ये सर में भी अपने कपड़े बांधे रहते हैं, ठीक है, क्योंकि धूप भी बहुत ज़्यादा होती है और अपनी हवाओं से बचने के लिए भी, क्योंकि बहुत तेज़ हवा आती है तो उनसे बचने के लिए भी ये कपड़े ढीले ढाले कपड़े जो है पहन के रखते हैं। ठीक है, यहाँ पे बोला कि मतलब कपड़े ये मोस्टली कैसे पहनते हैं, लूज़ पहनते हैं, लंबे पहनते हैं, हैवी रोप्स के कपड़े पहनते हैं। और देखिए name the trees that grows in Ladakh, कैसी ट्रीज़ लद्दाख में, पॉपुलर हो गया, विलोज हो गया, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है लद्दाख में ग्रो होती हैं।
अब देखिए टिक द करेक्ट आंसर यहाँ पे आपको बोला है। Sahara desert is located in northern part of Africa में है ये, और Sahara is what type of desert, Sahara क्या हॉट डेजर्ट है। और लद्दाख डेजर्ट में मेनली मेनली कैसे लोग पाए जाते हैं, बुद्धिस्ट और मुस्लिम लोग पाए जाते हैं। और जो deserts are characterised by, desert कैसे कैरेक्टराइज हम करते हैं, क्योंकि स्कैंटी वेजिटेशन, यहाँ पे क्या है, वेजिटेशन बहुत कम है। और Hemis in Ladakh is famous for, जो हेमिस है लद्दाख में वो क्या है, मोनेस्ट्री है, ठीक है। Egypt is famous for growing, Egypt में क्या होता है, कॉटन होता है। अब मैच द फॉलोइंग बोला है, ओएसिस क्या है, डिप्रेशन विद वाटर, वाटर जहाँ पे छोटे मतलब गड्ढे हो गए हैं और उसमें क्या है, वाटर इकट्ठा है। और बेडुइंस, बेडुइंस क्या है, ये सहारा डेजर्ट में है। और देखिए ऑयल क्या है, लीबिया में है। और गांगरी क्या है, गांगरी ग्ले-, ग्लेशियर है लद्दाख डेजर्ट में है जो। और लामायुरु क्या है, मॉनेस्ट्री है जो बुद्धिस्ट लोगों ने लद्दाख में बनाई है। अब देखिए there is a scanty vegetation in the desert, desert में वेजिटेशन बहुत कम होता है, ऐसा क्यों? देखिए डेजर्ट में वेजिटेशन बहुत कम इसलिए होता है क्योंकि, अ, डेजर्ट में क्या है, टेम्परेचर वहाँ का एक्सट्रीम है। लाइक गर्मियों में बहुत, अ, कुछ डेजर्ट ऐसे हैं, हॉट डेजर्ट है सहारा डेजर्ट, जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म रहता है और ड्राई है, सूखा है, वहाँ पे बरसात बिल्कुल नहीं होती। और जिस एरिया में बरसात नहीं होगी, सूखा नहीं पड़ा होगा, वहाँ पे वेजिटेशन नहीं होती है, इसीलिए यहाँ पे क्या है, वेजिटेशन की बहुत कमी है। People of the desert wear heavy robes, तो जो सहारा डेजर्ट के लोग होते हैं वो हैवी रोब्स पहनते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि जो वहाँ पे हवाएँ होती हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा डस्ट होता है और बहुत तेज़ और बहुत गर्म वहाँ पे हवा चलती है। तो इन्हीं सारी चीज़ों से बचने के लिए, गर्म हवा से और स्ट्रोम से बचने के लिए, डस्ट से बचने के लिए लोग यहाँ पे हैवी रोब्स पहनते हैं। तो इस चैप्टर में यही सारी चीज़ें थी। इसमें हमने पढ़ा डेजर्ट के बारे में, ठीक है, कि types of desert, Sahara desert हो गया और लद्दाख हॉट डेजर्ट और कोल्ड डेजर्ट हो गया, ठीक है, जिसमें कि वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसी हैं, वहाँ लोग कैसे रहते हैं, वहाँ की जो है वेजिटेशन कैसी है। तो आई होप मैंने आपको जो भी चीज़ें समझाई हैं आपको समझ में आई होगी। So thank you so much.